ओम शांति। बहुत बहुत प्यार से आज सतगुरुवार दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बहुत बहुत बधाइयाँ। मीठे प्यारे बाप दादा सदगुरु बाबा का महावाक्य हम सभी सुनेंगे। सदगुरुवार दिवस पे बाबा बहुत प्यार से हमें शिक्षा दे रहे हैं। मीठे बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हें पढ़ाई कभी भी मिस नहीं करनी है। पढ़ाई से ही स्कॉलरशिप मिलती है, इसलिए परमात्मा बाप जो नॉलेज, परमात्मा बाप द्वारा जो नॉलेज मिलती है उसे ग्रहण करो। बाबा कह रहे हैं पढ़ाई कभी भी मिस नहीं करनी, पढ़ाई से ही तुम बच्चों को स्कॉलरशिप मिलती है, इसलिए परमात्मा बाप जो नॉलेज तुम बच्चों को देते हैं उसे ग्रहण करना है, उसे धारण करना है। बाबा आज प्रश्न करते हैं, लाइक ब्राह्मण किसे कहेंगे, उसकी निशानी सुनाओ। जो लाइक ब्राह्मण बने हैं उनकी निशानी क्या होगी, और उसी का अपोजिट जो नालायक ब्राह्मण बने उसकी भी निशानी होगा ना। तो बाबा केवल शुभ भाषा बोलते हैं, शुभ शुभ बात करते हैं कि लाइक सुना दो तो नालायक तो ऑटोमेटिक सिद्ध हो जाएगा ना। उसकी निशानी क्या होगी? लाइक ब्राह्मण वह जिसके मुख पर बाबा का गीत ज्ञान कंठ हो। बाबा बोल रहे हैं बाबा का गीत सदा बुद्धि में, मन बुद्धि में चलता रहे और मुख पर कंठ हो, बाबा बोले। दूसरा, जो बच्चों, जो बहुतों को आप समान बना रहे हैं वही लायक ब्राह्मण है। तो आप चेक कीजिए कि निरंतर हर घड़ी बाबा का गीत आपके मुख पर रहता है कि नहीं। आप चेक करें कि बाबा के समान हम दूसरों को बनाने की मेहनत करते कि नहीं करते हैं। बाबा का किसी को ज्ञान सुनाना, किसी को मुरली समझाना, किसी को बाबा से प्रीत लगन लगाना, मना जुड़वाना, इस प्रकार की सेवा करते हैं कि नहीं, चेक करें। तीसरा पॉइंट है, बहुतों को ज्ञान धन का दान पुण्य करते हैं कि नहीं। कभी भी आपस में एक दो के मतभेद में ना आए, वो है सच्चे ब्राह्मण, लाइक ब्राह्मण। किसी भी देधारी में बुद्धि लटकी हुई ना हो, उसको कहेंगे लाइक ब्राह्मण। मीठे बाबा कहते हैं किसी भी देधारी में बुद्धि लटकी हुई ना हो, उसको कहेंगे लाइक ब्राह्मण। ब्राह्मण अर्थात जिसमें कोई भी भूत ना हो, जो देह अहंकार को छोड़ देही अभिमानी रहने का पुरुषार्थ करते हैं, वही है सच्चे अर्थों में लायक ब्राह्मण। ये मीठे बाबा बोले। अच्छा, आगे प्यारे बाप दादा बोले, धारणा के लिए मुख्य सार, श्रीमत को छोड़कर कभी भी परमत पर नहीं चलना, उल्टी सुल्टी बातों में आकर के पढ़ाई से मुख नहीं मुड़ना है। कई भाई बहनें ब्राह्मणों के संपर्क में आते हैं, संस्कार टक्कर होता है या पूर्व जन्मों का हिसाब किताब इमर्ज होता है तो पढ़ाई ही छोड़ देते हैं। बाबा कहते नहीं, कोई भी उल्टी सुल्टी बातों में आकर के पढ़ाई कभी भी नहीं छोड़नी है, मुख नहीं मोड़ना है, मतभेद में कभी भी नहीं आना है, किसी भी बातों को लेकर के मतभेद में कभी भी नहीं आना है, बाबा कह रहे हैं। तो हमें बहुत प्यार से बाबा की श्रीमत पर सदा चलते रहना है, मनमत परमत पर नहीं चलना है, उल्टी सुल्टी बातों में आकर के पढ़ाई कभी भी नहीं छोड़नी। उल्टी सुल्टी बात समझ रहे ना, जो विभिन्न प्रकार की परीक्षाएं अभी माया का चल रहा है, जो कई आत्माएं कहते हैं कि बाबा तीसरा रथ ले लिए, इतना कम बुद्धि आत्माएं जो कहते तीसरा रथ ले लिए, तो बाबा तो सबसे पहले मधुबन में ही अनाउंस करेंगे ना। और इतने सारे वरिष्ठ आदि रतन आत्माएं, इतनी ज्ञानी योगी तपस्वी आत्माएं तीसरा रथ को नहीं मानेंगे तो कौन मानेंगे? लेकिन भगवान जब तक आदेश नहीं देंगे तब तक अगर कोई भी इधर उधर की बातें से आपको समझाते हैं, कहते हैं या देखते हैं आप, तो ये आपके लिए बहुत बड़ा परीक्षा है। इस परीक्षा को अच्छी रीति से समझिए, परखिए और सही निर्णय लीजिए। मेजोरिटी को देखना है ना। हमारे वरिष्ठ जो भी दीदी दादियाँ इतने लंबे वर्षों से त्याग तपस्या सेवा कर रही हैं, उन्हें देखना। श्रीमत पर सदा चलना है, परमत पर नहीं, मनमत पर नहीं चलना, कोई भी उल्टी सुल्टी बातें मुख से नहीं बोलना है, आपस में मतभेद में नहीं आना है। दूसरी पॉइंट है, अपनी जांच करने के हम कहाँ गफलत तो नहीं करते हैं, चेकिंग करना कि हम कहाँ कहाँ समय बर्बाद तो नहीं करते हैं, पढ़ाई पर पूरा अटेंशन है कि नहीं, समय व्यर्थ तो नहीं जाता है, आत्माभिमानी बने हैं कि नहीं बने, हम आत्मिक स्वरूप में रहते हैं कि नहीं, रूहानी सेवा दिल से हम करते हैं कि नहीं करते हैं। बाबा का सेवा करना है लेकिन दिल से करना है, बाबा बोल रहे ये रूहानी सेवा हम दिल से करते हैं कि नहीं करते हैं। बहुत अच्छी रीति से चेक करके हमें स्वयं को चेंज अवश्य कर लेना है, क्योंकि जो भगवान अभी बोल रहे हैं हमारा चौरासी जन्मों का भाग्य उदय करेगा। इसलिए हमें भगवान का एक जन्म बात मानने के लिए मर मिटना भी पड़े तो हंड्रेड परसेंट हमें मर मिटने का दृढ़ संकल्प करना चाहिए। संपूर्ण त्याग, संपूर्ण तपस्या करना पड़े। और बाबा स्लोगन में दिए बिना त्याग का भाग्य नहीं बनता है। इसलिए हर एक भाई बहनों को अवश्य अटेंशन रखना है, बिना त्याग का भाग्य नहीं बनता है। हर चीज़ों में हमें ज़रूर बाबा के आज्ञा और मर्यादा पर चल करके थोड़ा त्याग करने के लिए सीखना है। जितना त्याग उतना बड़ा भाग्य, जितना कम त्याग उतना कम बड़ा भाग्य। कई भाई बहनें ब्राह्मण बनने के बाद भी बहुत आराम पसंद होते हैं, वो थोड़ा सा भी सेवा में कष्ट करना नहीं चाहते, तो उनको फिर भाग्य भी उतना ही कम मिलेगा। जो जितना त्याग तपस्या सेवा करते हैं, जितना ज़्यादा बाबा के श्रीमत पर चलने में कष्ट करते, सहन करते हैं, सहन करना, उसको कहेंगे कष्ट करना। बाबा की श्रीमत पर चलने से बहुत प्रकार की सहन शक्ति की जरूरत होती है। आज का वरदान है रूहानी अथॉरिटी के साथ निरहंकारी बनकर सत्य ज्ञान का प्र-, का प्रत्यक्ष स्वरूप दिखाने वाले सच्चे सेवाधारी भव। रूहानी अथॉरिटी बनकर के सत्य ज्ञान का प्रकाश फैलाने वाले, प्रत्यक्ष स्वरूप दिखाने वाले सच्चे सेवाधारी भव। विस्तार है, जैसे वृक्ष में जब संपूर्ण फल की अथॉरिटी आ जाती है तो वृक्ष स्वतः ही झुक जाता है, अर्थात निर्माण बनने की सेवा करता है। ऐसे ही रूहानी अथॉरिटी वाले बच्चे जितनी बड़ी अथॉरिटी बने, निर्माण और सर्व के सहयोगी होंगे, वो स्नेही होंगे। वो अल्पकाल की अथॉरिटी वाले अहंकारी होते हैं, लेकिन सत्यता की अथॉरिटी वाले अथॉरिटी के साथ साथ निरहंकारी भी जरूर होते हैं। यही सत्य ज्ञान का प्रत्यक्ष स्वरूप है, बाबा कह रहे हैं। सच्चे सेवाधारी की वृत्ति में जितनी अथॉरिटी होगी, उनकी वाणी में उतना ही स्नेह और नम्रता होगा। ये बहुत सीक्रेट पॉइंट बाबा बता रहे हैं। सच्चे सेवाधारी की वृत्ति में जितनी अथॉरिटी होगी, उनकी वाणी में उतना ही स्नेह और नम्रता होगा। उनकी वाणी में उतना ही स्नेह और नम्रता होगा। तो हमें सच्चा सेवाधारी बनने का प्रूफ देना है और वो स-, स्वतः ही प्रूफ हो जाता है। उनका स्नेह और नम्रता, उनकी वाणी में क्या होगा? बहुत स्नेह होगा, बहुत नम्रता होगा। स्लोगन बाबा दे रहे हैं, भाग्य का आधार है त्याग, बिना त्याग के भाग्य नहीं मिलता है। भाग्य का आधार है त्याग, जितना बड़ा त्याग उतना बड़ा भाग्य, बिना त्याग के भाग्य नहीं मिलता है। इसलिए बहुत अटेंशन से प्यारे बाबा का महावाक्य हमें जीवन में धारण करना है। बिना त्याग का भाग्य नहीं मिलता, भाग्य का आधार ही है त्याग। जो भगवान हमें त्याग सिखा रहे संगम युग पर, जितना बड़े बाबा के त्याग हम करते हैं बाबा के श्रीमत पर चलने का, उतना बड़ा हमारा तकदीर, उतना बड़ा मेरा भाग्य बनता है। लौकिक और क्षणिक चीज़ों को त्याग करते थे हमारा एक जन्म तो क्या खास इक्कीस जन्म और पूरे पूरे चौरासी जन्मों का तकदीर जमा हो जाता है। इसलिए हर एक ब्रह्मा वत्सों को यथासंभव त्याग करके भाग्य निर्माण करने का सेवा करना चाहिए। ओम शांति।